साल 2020, 90's किट के लिए वैसे तो काफी फ्यूचिरिस्टिक होने वाला था, इस दौर में फ्लाइंग कार की भी खूप चर्चा रही मगर कोरोना के वज़े से हर चीज मानुत्थम सी गई लेकिन अब टेक्निलोजी और आटो मुबाइल्स के फैंस के लिए खूश कबरी है हली में लास विगस में कंजूमर इलेक्ट्रोनिक्स शोग मर्सेडीस ने अपनी नए कॉंसेप्ट कार एवी टीयार की पहली जलग दिखाई ये कार जेंस केमरोन की ओल टाइम ब्लोगबस्टर्स फिल्म आवतार से एक इंस्पायर्ड है मर्सेडीस का मानना है कि ये कार इंसान मशीन और प्रक्रती के बीच एक इंटराक्शन है पर इसकी सबसे खास बात ये है कि इस गाड़ी में स्टेरिंग वील ही नहीं है स्टेरिंग के जगा इसके अंदर लगा है मल्टी फंक्शनल कंट्रोल एलिमेंट और इस कंट्रोल यूनिट पर हाथ रखने से ये कार चलेगी वहीं ये कार अपने ड्राइवर की पहचान उसके सांस लेने के पैटरन और हार्ट पीट से ही करेगी मर्सेडीज ने इस गाड़ी को कुछ समय पहले सड़क पे शोकेस और आम सड़क पर मुवमेंट्स भी दिखाई ये कार डैगनों में भी चल सकती है और क्रैब वॉक भी कर सकती है हाला कि ये अभी बाजार में देखने को नहीं मिलेगी पर इस गाड़ी के कुछ इंटरस्टिंग फीचर्ज हमें अन्य किसी गाड़ी में देखने को नहीं मिलेंगे कैसे लगे खबर कमेंट सेक्षिन में हमें जरूर बताएं और देश दिने के अन्य बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 भारत वर्च